नमस्कार दोस्तों, current affair A to Z में आप सभी का स्वागत है। तो इस वीडियो में हम AUKUS Alliance के बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले AUKUS Alliance से पहले डिस्कस अगर कर रहे हैं तो ये अलायंस आया क्यों, ठीक है, ये आया क्यों, मतलब जन्म क्यों लिया ये, ठीक है। हर चीज़ के पीछे कोई ना कोई मुद्दा होता है, ठीक है, रीज़न होता है, इसलिए। तो जैसे अब क्वाड है, वो क्यों आया, तो वो चाइना को काउंटर करना था तो वो आया। तो उसी तरह जो AUKUS Alliance है वो भी चाइना को काउंटर करने के लिए ही आया है। अब अगर कोई चीज़ आया है तो किसी ना किसी को तो पेट दर्द होगा ही। जैसे कि अब मान लीजिए AUKUS Alliance बन जाने से किसको पेट दर्द हो रहा है, तो चाइना को पेट दर्द हो रहा, ठीक है। एक दूसरा पार्टी और है जिसको पेट दर्द हुआ इससे, वो है फ्रांस। अब फ्रांस को क्यों पेट दर्द हुआ तो वो आगे बताऊंगा। तो अब इसमें क्या है कि सबसे पहले कि इसमें क्या हुआ कि यूएस जो है अपना जो टेक्नोलॉजी है न्यूक्लियर सबमरीन का वो ट्रांसफ़र करेगा, और ये पैंसठ साल में पहली बार होने जा रहा है। इससे पहले कब हुआ था, तो 1958 में, और वो किसको दिया गया था, तो वो यूनाइटेड किंगडम को दिया था। उसके बाद ये किसी से, इवन फ्रांस ले लीजिए, फिर सऊदी अरेबिया ले लीजिए, जो इसके क्लोज पार्टनर थे, उनके साथ भी ये टेक्नोलॉजी शेयर नहीं हुआ था, ठीक है। तो ये 1958 के बाद अब ये टेक्नोलॉजी फिर शेयर होगा। अब ये किसके साथ शेयर होगा, तो ऑस्ट्रेलिया के साथ, ठीक है। ये आपको रफ फिगर। अब देखिए, अगर ये क्वेश्चन पूछेगा, अगर स्टेट पीसीएस में पूछेगा तो किस तरह से पूछेगा कि इसमें कौन-कौन से कंट्री इंक्लूड है, तो वो कौन-कौन से है, पहला है ऑस्ट्रेलिया, दूसरा है यूके और तीसरा है यूएसए, ठीक है। यूएसए अपना जो टेक्नोलॉजी है न्यूक्लियर सबमरीन का वो किसको दे रहा है, ऑस्ट्रेलिया को दे रहा। यूके को तो पहले ही दे चुका है 1958 में, ठीक है। ये बात ध्यान रखिएगा। तो ये तीन कंट्री इन्वॉल्व हैं। और एक बात ऑकस का याद रखिएगा, ये कब बना है, तो 2021 में बना है, तो ये भी ईयर ऑफ फॉर्मेशन ध्यान रखिएगा। अब ये न्यूज़ में था, तो देखिए हिंदी न्यूज़ में क्या आया था, चीन की परेशानी बढ़ी, ऑस्ट्रेलिया को परमाणु पनडुब्बी मिलेगी। तो देखिए यहाँ पे पैंसठ साल में पहली बार अमेरिका ने तकनीक साझा की। तो मैं आपको बताया हूँ 1958 में यूके को ये टेक्नोलॉजी शेयर हुआ था, ठीक है। अब इसमें चाइना का क्या कहना है कि ये नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी का उल्लंघन है, ठीक है, क्योंकि इसमें न्यूक्लियर, ठीक है, न्यूक्लियर ड्राइव है, तो इसमें न्यूक्लियर का, न्यूक्लियर जैसे कि यूरेनियम का यूज होगा, तो इसलिए चाइना का इसको लेकर विरोध है। और ये आपका ये होगा कि इंडो पैसिफिक जो है उसमें अब ये सबमरीन रहेगा, तो चाइना का तो प्रॉब्लम होना ही होना है, ठीक है। तो चलिए अब इसमें क्या होगा कि देखिए थोड़ा सा और पढ़ लेते हैं। सैन डिएगो में बाइडेन ने कहा कि 2030 के दशक की शुरुआत में कांग्रेस के समर्थन और अनुमोदन के साथ अमेरिका तीन वर्जीनिया श्रेणी के पनडुब्बियों को अमेरिका को बेचेगा, ऑस्ट्रेलिया को बेचेगा। कितना? तीन। और और भी हो सकता है, अगर ज़रूरत हुई तो दो और पनडुब्बियाँ दी जाएगी, ठीक है। तो टोटल पाँच बेचने का बात हो रहा है, लेकिन अभी शुरुआत में 2030 तक तीन दिया जाएगा। अब ये है क्या? सबसे पहले ऑकस, ये एक it is a trilateral security pact है between Australia, UK and the United State, announced in 2021 for the Indo Pacific region. ये सारी चीज़ मैं आप लोगों को पहले ही बता चुका हूँ कि इसमें कौन कौन से कंट्री इन्वॉल्व है, ऑस्ट्रेलिया, यूके और यूएसए। ये एक सिक्योरिटी पैक्ट है, ठीक है। और इसमें क्या होगा, ऑस्ट्रेलिया को न्यूक्लियर सबमरीन का टेक्नोलॉजी प्रोवाइड किया जाएगा ताकि वो इंडो पैसिफिक में अपने इर्द गिर्द जो भी इंडो पैसिफिक, जो पैसिफिक ओशियन में जो भी चाइना के द्वारा इन्वॉल्व हो रहा है, देख रहे हैं कि चाइना आजकल वो पूरा ही बोलता है कि साउथ चाइना सी पूरा मेरा है, ठीक है। तो ऐसा ऐसा इशू को सॉल्व करने में मददगार होगा। नेक्स्ट है to transfer technology to build a fleet of at least eight nuclear power submarine arm with conventional weapon. देखिए यहाँ पे तो अभी तीन दो हज़ार तीस तक दिया जाएगा और टोटल अभी पाँच का है, उसको एक्सटेंड करके आठ भी बनाया जा सकता है। और कन्वेंशनल वीपन जैसे टॉम हॉक हो गया, और ऑस्ट्रेलिया का, ऑस्ट्रेलिया बोल रहे यूएस का और भी कह सकते हैं, और भी जो मिसाइल होगा उसको इसमें इंक्लूड किया जाएगा। The pact also includes cooperation on advance cyber, artificial intelligence, autonomy, quantum technology, under sea capability, hypersonic and countersonic missile हो गया जो, electronic warfare innovation and information sharing. इसमें क्या होगा कि तीनों जो यूके, यूएस और है तो उसका जो नेवी होगा ना, वो तीनों एक तो साथ में मिलकर काम करेंगे और इंफॉर्मेशन का एक्सचेंज होगा, जैसे कि साइबर इंफॉर्मेशन हो गया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रिलेटेड ऑटोनॉमी हो गया, क्वांटम टेक्नोलॉजी हो गया, अंडर सी कैपेबिलिटी जो हो गया कि ज़्यादा देर तक पानी में सबमरीन रह सके, फिर जो एनिमी कंट्री है उसके, उसके मतलब क्या बोलते हैं, उसके नेटवर्क में ना आए, उस पकड़ ना पाए कि हाँ हमारा सबमरीन यहाँ पे, तो इन सब टेक्नोलॉजी पे भी काम किया जाएगा साथ मिलके। हम्म, देखिए नेक्स्ट है the transfer of sensitive submarine technology by the US to the UK is a sui generis arrangement. देखिए वही है, म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट उन्नीस सौ अंठावन में हुआ था इससे पहले, और अब होने जा रहा है 2021 में, ठीक है। तो अब जाके फाइनली 2030 में ये कंक्लूड हुआ है जाके।
ठीक है, तो ये सारा इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन था AUKUS को लेके। अब इसमें भी देखा जाए तो फ्रांस से पहले कन्वेंशनल सबमरीन का बात चल रहा था लेने का, लेकिन वो डील कैंसिल कर दिया ऑस्ट्रेलिया ने और वो यूएस से जाके अब न्यूक्लियर सबमरीन। तो इससे क्या होता है कि फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया के बीच में रिलेशन का थोड़ा मतलब कुछ समय के लिए दरार आ गया था। चाइना को लेकर, चाइना को पेट दर्द है क्योंकि वो अब ऑस्ट्रेलिया इंडो पैसिफिक में मजबूत हो जाएगा तो चाइना को प्रॉब्लम होगा ही होगा। इंडिया के लिए फ़ायदा हो गया क्योंकि एक तरह से देखें तो यूके, यूएस, ऑस्ट्रेलिया अभी इंडिया के झुकाव में है और यू यूएसए और ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो वो दोनों क्वाड के मेंबर भी है, जो कि एक इनफॉर्मल इनफॉर्मल ग्रुप ही मान लीजिए, तो ये इंडिया के पक्ष में ही जाता है। और अगर कुछ बात करें तो इसमें हाँ न्यूजी न्यूजीलैंड ने भी क्रिटिसाइज़ किया था क्योंकि न्यूजीलैंड भी एक इंपॉर्टेंट कंट्री हो जाता है इंडो पैसिफिक में, वो भी चाहता था इसका पार्ट बनने के लिए, ठीक है। तो ये वो इंक्लूड नहीं हो पाया, तो न्यूजीलैंड भी थोड़ा मतलब उसको भी दिक्कत हो, हो रहा है, मतलब उसको भी उसने भी क्रिटिसाइज़ किया इसको लेके, ठीक है। तो और अगर क्वेश्चन पूछा चाहे कहीं भी पूछा, जैसे मान लीजिए क्या बोलते हैं, जैसे एसएससी में ही पूछ लिया तो कौन सा कंट्री इंक्लूड है वो पूछ सकता है, कितने फिर कब पैक्ट साइन हुआ था तो 2021 में साइन हुआ था, ये छोटा छोटा क्वेश्चन बन सकता है एसएससी में भी, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।